congress party Rahul gandhi के नेतृत्व में आज से भारत जोड़ो यात्रा शुरू हो रही है। कांग्रेस ने कहा कि इस यात्रा का मकसद प्रेम और भाईचारे को फैलाना है, इसलिए इसका नाम भारत जोड़ो यात्रा रखा गया। कांग्रेस ने कहा कि यात्रा एकता की शक्ति दिखाने, कदम से कदम मिलाने और सपनों का भारत बनाने के लिए है। कांग्रेस की इस यात्रा को दो हज़ार चौबीस के लोकसभा चुनाव से जोड़कर भी देखा जा रहा है। rahul gandhi आज कन्याकुमारी से भारत जोड़ो यात्रा को हरी झंडी दिखाएंगे और शुरुआत करेंगे। इससे पहले कांग्रेस नेता rahul gandhi श्री पेरुम्बुट्टूर पहुंचे। यहां उन्होंने अपने पिता और पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी को श्रद्धांजलि अर्पित की। यहां से rahul gandhi कन्याकुमारी पहुंचेंगे। यात्रा के शुभारंभ से पहले rahul gandhi कन्याकुमारी में Vivekananda rock memorial, Thiruvalluvar statue, Kamaraj memorial भी जाएंगे। rahul gandhi ने कहा कि नफरत और बंटवारे की राजनीति में मैंने अपने पिता को खो दिया, मैं अपने प्यारे देश को इसमें नहीं खोऊंगा। प्यार नफरत को जीत लेगा, आशा डर को हरा देगी, हम सब मिलकर मात देंगे। बता दें पैंतीस सौ किलोमीटर की ये यात्रा बारह राज्यों और दो केंद्र शासित प्रदेशों तक जाएगी।
इस यात्रा का उद्देश्य भारत को जोड़ना है। जो सामाजिक दूरियां या नफरत फैलाने की जो कोशिश की जा रही है उसे समाप्त करना। दूसरा, जितने भी संवैधानिक संस्थाएं हैं उसे केंद्र सरकार लगातार कमज़ोर कर रही है। अब लोकसभा में भी महंगाई, बेरोजगारी, इस पे चर्चा नहीं होती, करने नहीं देते। तो ऐसे में जनता के बीच जाकर जनता की समस्याओं को लेकर बात करना और एक पूरे देश में एक वातावरण निर्मित, आज किसान, मजदूर, नौजवान, गृहिणियाँ, सारे लोग परेशान हैं, महंगाई से, बेरोजगारी से सब त्रस्त हैं। तो इस सब मुद्दों को लेकर ये यात्रा।